जिन 115 सीटों पर चुनाव होना बाकी है, 115 सीटें ये आप देख रहे हैं इस वक्त जहां पर चुनाव होना बाकी है, ये आपके सामने। जिन 115 सीटों पर चुनाव होना बाकी है, इन सीटों पर पिछली बार NDA 75 सीटें जीती थी और इस बार चूंकि 400 का टारगेट है तो यानी कि कुल 90 सीटें जीतनी होंगी। कितनी सीटें चाहिए? 90 सीटें। मतलब अगर पिछले साल के परफॉर्मेंस को ही हम आधार मानकर चलें तो बीजेपी अब तक के आकलन के मुताबिक पांच चरणों में 310 सीटें जीत रही है और अगर परफॉर्मेंस पिछली बार की तरह रखना है तो 75 सीटें और जीत जाएगी। अगर हम इन दोनों को ऐड कर दें तो ये टोटल आंकड़ा तीन सौ पिचासी तक पहुंच जाता है। मतलब तब भी 400 के टारगेट को ये अचीव नहीं कर पाएगा। आ, 2019 में कितना? 75, 115 सीटों पर चुनाव बाकी है, 310 खुद, अ, लगातार अमित शाह कह रहे हैं कि इतनी तो हमारी आ गई है। अब अगर 90 सीट चाहिए और अगर पिछले परफॉर्मेंस को ही हम जोड़ दें तो तब भी आंकड़ा 400 के पार तो नहीं पहुंच रहा है, 400 तक भी नहीं पहुंच रहा है। यानी कि मतलब ये हुआ कि अगर 400 का टारगेट अचीव करना है तो मेहनत और करनी होगी, स्ट्राइक रेट को थोड़ा और बढ़ाना होगा। यानी कि अगले दो चरणों में चुनाव में जो पिछली बार की 75 सीटें आई उन्हें तो रिटेन करना ही करना है, लेकिन साथ ही ये जो 15 का आंकड़ा आप देख रहे हैं, इन 15 सीटों को और जोड़ना होगा। और ये कैसे जुड़ेंगी ये आगे आपको बताऊंगी, लेकिन जोड़नी कितनी है वो 15 सीटें जोड़नी है। तीन सौ पिचासी सीटें तो मिल सकती हैं, लेकिन 400 पाने के लिए 15 नई सीटें कैसे जुड़ेंगी? पिछली बार मोदी का स्ट्राइक रेट 65% यानी कि 65% का था, जिसे इस बार बढ़ाकर 78% पर लाना होगा। मतलब ये कि अगर स्ट्राइक रेट में 13% का और इजाफा होता है तो 400 का ये लक्ष्य पाना मुमकिन हो हासिल कर लेंगे।
पूरे देश भर में दक्षिण, पश्चिम, उत्तर, उत्तर पूर्व, मध्य और अब उड़ीसा में आया हूं। पांच चरण के चुनाव समाप्त हो गए हैं। मेरे ओडिया भाइयों बहनों, पांच चरण का परिणाम जानना है क्या? जरा जोर से बोलो, जानना है क्या? देखो भाई, पांच चरण में मोदी जी 310 क्रॉस कर गए हैं। अब छठा और सातवां 400 पार का है। आपको मोदी जी ने 400 पार कराना है।
लोकसभा चुनाव के आखिरी दो राउंड में 115 सीटों पर चुनाव होने हैं, जिनमें अंठावन सीटों पर 25 मई को वोटिंग होगी। सातवें और आखिरी चरण में एक जून को संतावन सीटों पर वोट डाले जाएँगे। 25 मई को सिक्स्थ फ़ेज़ की वोटिंग होगी। सात राज्यों की अंठावन सीटों पर वोट कास्ट किया जाएगा, जिसमें सबसे ज़्यादा सीटें उत्तर प्रदेश की चौदह शामिल है। अगर राउंड सिक्स और सेवेंथ में पिछली बार का परफॉर्मेंस आप देखेंगे तो NDA को 115 में से 75 सीटें मिली थी। इनमें से बीजेपी के पास ही अकेले पैंसठ सीटें थी, यानी कि 10 उनके सहयोगियों के पास थी। मोदी को इसी 115 सीटों में से 75 का आंकड़ा पहुंचाना होगा और इसे बढ़ाकर 90 करना होगा।
जब 400 पार की बात आती है तो बहनों और भाइयों, आम आदमी पार्टी और कांग्रेस के इस नापाक गठबंधन को चक्कर आने लगता है, क्योंकि आम आदमी पार्टी और कांग्रेस दोनों मिलकर के भी 400 सीटों पर चुनाव नहीं लड़ पा रहे हैं। और इसीलिए उनको ये भय होता है कि पूछते हैं जनता से कि आखिर 400 पार के जो नारे आपके लग रहे हैं, क्या इसकी हकीकत है? तो जनता जनार्दन से एक ही बात सामने आती है, जनता जनार्दन उनको एक ही जवाब देती है कि जो राम को लाए हैं।
अब देखिए, जो कुछ किया जा सकता है, जो कुछ कहा जा सकता है, वो तमाम चीजें मंचों से कही जा रही है। फिर चाहे वो राम मंदिर का मसला उठाया जाए, फिर चाहे वो हिंदू मुस्लिम पॉलिटिक्स हो, फिर चाहे वो विकास की योजनाओं की बात हो, या फिर वो करंट और अंडर करंट की बात हो, हर तरीके की चर्चा इस चुनाव में आपको मिल जाएगी। लेकिन मोदी जिस 400 को अचीव करने के लिए लगातार प्रयासरत है, उसमें सबसे बड़े राज्य उत्तर प्रदेश की बात हम कर लेते हैं, जहाँ पर 80 सीटें हैं। ये कहा जाता है जिसने यूपी जीता उसने दिल्ली जीता, लेकिन बात सिर्फ दिल्ली जीतने की नहीं है, बल्कि बात है कि प्रचंड बहुमत से भी आगे बढ़कर 400 पार के साथ ये सीट जीतने की, ये 80 में से 80 का जो टारगेट है उसके साथ ही संभव हो सकता है। यूपी में आखिरी दो फेज में 27 सीटों पर मतदान होना है, लेकिन मोदी और योगी के लिए ये चैलेंज जिन छह सीटों पर मुश्किल है वो मैं आपके सामने रख रही हूं। गाजीपुर, जौनपुर, घोसी, लालगंज, श्रावस्ती, अंबेडकर नगर सीट मोदी योगी की जोड़ी के लिए इन सीटों को अपनी झोली में लाना आवश्यक हो जाता है और इसके लिए फुल प्रूफ प्लान भी तैयार किया गया है। देखिए, गाजीपुर में mafia versus law and order के मुद्दे पर बीजेपी चुनाव जीतने का फॉर्मूला तैयार करती है। मैं खुद गाजीपुर जाकर आई। गाजीपुर का एक मोहम्मदाबाद इलाके को आप हटा दें, जो कि मुख्तार अंसारी का गढ़ कहा जाता है, इसके अलावा जितना बड़ा शहर गाजीपुर है वहां पर चर्चा यही होती है कि लॉ एंड ऑर्डर सुधर गया है, सड़कें बन रही हैं, लोगों को रोजगार मिल रहा है। लेकिन वहीं इसके ठीक उलट अगर आप मोहम्मदाबाद इलाके में आ जाते हैं तो वहां पर तो मुख्तार अंसारी की फैमिली का गढ़ है।
वहां पर बात अंसारी परिवार की होने लग जाती है। अब देखिए कौन जीतेगा कौन हारेगा ये तो चार तारीख को तय होगा, लेकिन ये जो आ, लोगों के माइंडसेट में लॉ एंड ऑर्डर को लेकर चर्चा हो रही है, खासतौर पर महिलाओं में, ये माफिया मुख्तार अंसारी मिट्टी में मिल चुका है, ये जो थ्योरी है उनके दिमाग में घर कर गई है। क्योंकि जेल में मुख्तार अंसारी की मौत हुई, गाजीपुर से मुख्तार के बड़े भाई अफजाल अंसारी चुनावी मैदान में हैं, जो पिछली बार बीएसपी के टिकट पर चुनाव लड़े थे और चुनाव जीते भी थे, लेकिन इस बार अफजाल अखिलेश की साइकिल पर सवार हैं। अब जौनपुर की भी एक और सीट की बात कर लेते हैं। जौनपुर जहां पर बीजेपी ने अपना जातीय समीकरण सेट कर लिया है। पहले यहां से बीएसपी के टिकट पर धनंजय सिंह की पत्नी श्रीकला रेड्डी चुनावी मैदान में थी, लेकिन बाद में बीएसपी ने अपना कैंडिडेट बदला। उसके बाद बाहुबली धनंजय सिंह ने बीजेपी को समर्थन करने का ऐलान कर दिया, श्रीकला रेड्डी बैठ गई। पूर्वांचल की एक और सीट हम घोसी की बात कर लेते हैं, जहां पे जाति गणित का फैक्टर क्या है वो मैं आपके सामने रख रही हूं। लालगंज का भी कैलकुलेशन आपके सामने रख रही हूं। हम पहले बात श्रावस्ती की भी कर लें। अब देखिए ये वो इलाका अंबेडकर नगर का इलाका जहां पे सपा और कांग्रेस का गठबंधन कुछ कमजोर नजर आ रहा है। मैं पहले प्रकाश राजभर के बेटे की ही बात कर लेती हूं। ओम प्रकाश राजभर के बेटे की बात, प्रकाश राजभर की बात हो जाए, जहां 2014 में बीजेपी ने सीट जीती थी, लेकिन 2019 में घोसी जो कि बीजेपी चुनाव हार गई थी, इसलिए इस बार सुभाषपा के कोटे से ही ये टिकट दिया गया है। एक और सीट ऐसी लालगंज, जहां अनुसूचित जाति के लिए सुरक्षित सीट, पिछली बार बीजेपी यहां पर हार गई, लेकिन इस बार बीजेपी ने अपने पुराने उम्मीदवार नीलम सोनकर पर भरोसा जताया है।
चरण के चुनाव में भारतीय जनता पार्टी सभी सीटें जीतेगी। उत्तर प्रदेश में अस्सी में से सीटें बीजेपी जीतने जा रही है।